समता स्वतंत्रता न्याय बंधुता शिक्षा संविधान की बात हो, समता स्वतंत्रता न्याय बंधुता शिक्षा संविधान की बात हो। गाइस सबसे पहले आपको इस PRIYADARSHI Online Classes में हार्दिक हार्दिक स्वागत करते हैं। और आप लोग बचपन से, मुझे लगता है छठा सातवां क्लास से, सिक्स से सेवन्थ क्लास से जो आप लोग मौलिक अधिकार पढ़ रहे हो वही पुराने चीज़ों को पढ़ते हो और बार बार भूल जाते हो। तो आज मैं ये भूलने की बीमारी को ख़त्म करने वाला हूँ। और आज के बाद से आ, मुझे लगता है कि FUNDAMENTAL RIGHTS जो मौलिक अधिकार हैं वो आपको लाइफ टाइम याद रहेंगे। बस इससे पहले जो मैंने दो लाइनें जो गुनगुनाए थे उसी में आपका पूरा मौलिक अधिकार छुपा हुआ है। तो गाइस चलिए आज हम लोग जानते हैं मौलिक अधिकार है क्या, ये लोगों के लिए क्यों जरूरी है, इन सारी बातों को जानते हैं। गाइस सबसे पहले हम लोग एक डिफरेंसेस करते हैं कि आखिर ये मौलिक अधिकार और कानूनी अधिकार में अंतर क्या है। तो इसका तीन रूप से हम लोग समझ सकते हैं। पहला तो ये कि व्यक्ति को जीवन जीने के लिए जो मूलभूत जो अधिकार जो जरूरत होते हैं उसको हम लोग मूल अधिकार या मौलिक अधिकार के तौर पर जानते हैं। इसमें एक और जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है, जो 12 से 35 में जो मौलिक अधिकार हैं उसको सिर्फ राष्ट्रपति के द्वारा या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ही कभी थोड़े समय के लिए रोका जा सकता है, जब देश हित की जब बात होगी। जब मैं आगे चर्चा करूंगा 32 से 35 में, उसमें आपको डिटेल से बताऊंगा। तो ये मौलिक अधिकार को मतलब सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट और राष्ट्रपति ही कुछ समय के लिए रोक सकते हैं, नहीं तो कोई भी गवर्नमेंट इसको किसी भी तरह से रोक या आपको हनन नहीं कर सकता है। लेकिन कानूनी अधिकार को गवर्नमेंट के हाथ में होता है, कभी भी उसमें फेरबदल करके उसको आपके बीच में ला सकते हैं। लेकिन दोनों के दोनों अधिकार हमारे लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए हम लोग को ध्यान रखना चाहिए। ये जो मौलिक अधिकार जो है हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का भाग 3 में है और अनुच्छेद जो 12 से 35 है उसमें हमारा ये निहित है। अब गाइस यहाँ पर ध्यान देना, ये मौलिक अधिकार के जो हम लोग चर्चा करते हैं ये आखिर आया कहाँ से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका यानी कि अमेरिका से ये मौलिक अधिकार को हमारे भारतीय संविधान में लिया गया है। और इसी को हम लोग दूसरे शब्दों में मैग्ना कार्टा के नाम से भी जानते हैं, यानी मौलिक अधिकार का जो दूसरा नाम जो हम लोग जानते हैं उसको बोलते हैं मैग्ना कार्टा। इससे आपसे किसी कंपटीशन में एक क्वेश्चन आ सकता है कि मौलिक अधिकार को ही किन अन्य नामों से जानते हैं, तो आप मैग्ना कार्टा को टिक करना। अभी मैंने बताया कि ये आर्टिकल्स हमारा 12 से 35 में निहित है। अब 12 से 35 में निहित है तो 12 में आखिर है क्या, सबसे पहले हम लोग वो जानते हैं। और आपको नज़र आएगा बारह में है मौलिक अधिकार का परिभाषा। उसके बाद है अनुच्छेद तेरह में जो है वो है मौलिक अधिकार को लागू करता है, पूरे देश भर में मौलिक अधिकार को पूरा लागू किया जाता है। अब गाइस यहाँ पर एक चीज़ और इम्पोर्टेंट बात ये है कि आपको ध्यान रखना चाहिए, जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जब बन रहा था उस समय हमारे पास जो मौलिक अधिकार की संख्या वो थे सात। अब जो हमारे पास जो मौलिक अधिकार की संख्या है वो है छः। तो ये सात में से में एक जो हटाया गया है वो कौन सा था? तो ये संपत्ति का अधिकार था जो हमारा आर्टिकल 31 में निहित था, जिसको अभी वर्तमान में कानूनी अधिकार बना दिया गया है। अभी वो 300 का काम में निहित है। तो ये कब संशोधन हुआ था? 1978 में जब चवालीसवां संशोधन होता है उस दरमियान में इस आर्टिकल 31 संपत्ति के अधिकार को हटाकर 300 के ए में कर दिया गया। आप लोग को समझाने के लिए एक फ्लावर के रूप में तैयार किया हूँ और इससे पहले जो मैंने दो लाइनें जो गुनगुना रहा था वो यहाँ पर एक ट्रिक के माध्यम से दिया हुआ है, आप लोग इसको ध्यान रखना। इसी में पूरा का पूरा हमारा मौलिक अधिकार छुपा हुआ है। आप मेरे साथ एक बार और गुनगुना लो। समता, स्वतंत्रता, न्याय, बंधुता, शिक्षा, संविधान की बात हो। सबसे पहला जो हमारा आर्टिकल है वो क्या है? समता का अधिकार, जो हमारा चौदह से अठारह है। समता, तो यहाँ पर समता का अधिकार चौदह से अठारह। उसके बाद स्वतंत्रता का अधिकार जो हमारा उन्नीस से बाईस में है, स्वतंत्रता का अधिकार। अब ये जो है न्याय और बंधुता, ये तो यहाँ पर डायरेक्टली लिखा हुआ नहीं है, परंतु आप देख लो जब शोषण के विरुद्ध जो अधिकार मिलेंगे, जब हमारे पर शोषण होगा और उसका जब न्याय मिलेगा तो मुझे मिलेगा कि मुझे लगेगा कि हाँ मेरे साथ न्याय हुआ है। तो वही चीज़ है यहाँ पर मैंने लिख रखा है समता, स्वतंत्रता, न्याय। ये न्याय जो है वो यहाँ पर है शोषण के विरुद्ध अधिकार जो हमारे पास है तेईस से चौबीस में, आर्टिकल तेईस और चौबीस में निहित है। उसके बाद है बंधुता। अब धार्मिक सद्भावना जब हमारे लगाव और जुड़ाव जब बढ़ेगा तो बंधुता तो बढ़ेगी ही। तो आप लोग यहाँ पर समझ लो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो हमारा कितना से 25 से 28। शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, वहाँ पर क्या है बंधुता के बाद शिक्षा संविधान की बात हो, तो शिक्षा की जब बात होगी तो क्या करेंगे हम लोग, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार जो हमारा उनतीस से तीस में, आर्टिकल्स 29 टू 30 में, ये दो आर्टिकल्स हमारा शिक्षा और संस्कृति से जुड़ा हुआ है। उसके बाद है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये ज़्यादातर हमारा कोर्ट को दिया गया है, है ना, तो ये हमारा है बत्तीस से पैंतीस। अब एक बार फिर से मेरे साथ गाना गुनगुना लो, समता, स्वतंत्रता, न्याय, बंधुता, शिक्षा, संविधान की बात हो। अब गाइस इस गाना को बार बार आप रिपीट करते रहना, आपको याद हो जाएगा। बस केवल न्याय वाला समझना है, न्याय का जो अधिकार है हमारा वो हमारा शोषण के विरुद्ध अधिकार, और बंधुता जो है हमारा वो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। तो चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमारा है ये हमारा समता का अधिकार के बारे में अभी हम लोग चर्चा करेंगे।
एक चीज़ और आपको बता देता हूँ, आज के हम लोग इस Topic में सिर्फ समता और स्वतंत्रता को देखेंगे। उसके बाद सेकेंड Topic में हम लोग देखेंगे शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता और शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार। और ये 32 35 जो आर्टिकल्स है हमारा ये सेपरेट, यानी कि आपको FUNDAMENTAL RIGHTS तीन खंड में दिए जाएंगे और वो तीनों खंड को जब तक आप नहीं देखोगे तब तक आधी अधूरी जानकारी हमेशा जहरीला होता है। इसलिए उम्मीद करते हैं आप तीनों खंड को देखोगे। तो चलिए हम लोग सबसे पहले शुरू करते हैं समता का अधिकार से और फटाक के हम लोग इसको समझते हैं। तो अब गाइस हम लोग समानता का अधिकार को चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आपको नजर आ रहा होगा, पहला में है समानता या समता का अधिकार। दोनों शब्द एक ही है, समता बोलिए या समानता बोलिए, दोनों एक ही शब्द है। तो ये हमारा कितना से 14 से 18 में आर्टिकल्स 14 जो कहता है विधि के समक्ष समानता, यानी कि कानून के नज़र में सभी कोई समान है। जो अमीर है उसको मिलेगा 4 डंडा, जो गरीब है उसको 8 डंडा, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर क्या है, विधि के समक्ष सभी समान है, मतलब एक जो दोषी पाए जाएंगे चाहे वो गरीब हो या अमीर हो, किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। महिला पुरुष कोई भी हो उसको एक जैसा ही दिया जाएगा। विधि के समक्ष सभी कोई, कानून के नज़र में सभी एक समान है। आर्टिकल्स 15 के तहत में इस बात को जिक्र करता है कि धर्म, जाति, मूल वंश, लिंग, क्षेत्र, भाषा के आधार पर भेदभाव पर रोक। इस आधार पर किसी के साथ में धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर, क्षेत्र के नाम पर, भाषा के नाम पर आप किसी के साथ में भेदभाव नहीं कर सकते हो। अगर आप करते हो तो ये कानूनन अपराध है। आर्टिकल 16 का बात जब करेंगे हम लोग तो कार्य नियोजन में अवसर की समानता, यानी कि सभी को अवसर की समानता मिलेगी, सभी वर्ग के लोग, सभी जाति धर्म जितने भी लोग हैं सभी को अवसर की समानता मिलेगी। अब इसी में से मैं है आर्टिकल्स 16 का 4 जिसमें पर्याप्त प्रतिनिधित्व का जिक्र करता है और उसी में आरक्षण जैसे भी चीज़ों का भी प्रावधान है जो S C, S T, O B C के लिए विशेष तौर पर ध्यान दिया गया। इसी के आधार पर, इसी 16(4 के आधार पर आज जितने भी S C, S T, O B C backward classes of citizen जो लोग हैं वो अगर नौकरी चाकरी कर रहे हैं, जो भी अपना आ, सरकारी कार्य में अगर भागीदारी लिए हैं वो, तो वो इसी 16(4 के माध्यम से। इस चीज़ को आप लोग को समझना चाहिए। 16 में अवसर की समानता, 15 में धर्म, जाति, लिंग, क्षेत्र के आधार पर किसी भी तरह का कोई भेदभाव नहीं होगा, और 14 में क्या है, विधि के समक्ष सभी समान, यानी कानून के नज़र में सभी एक बराबर है। आर्टिकल 17 ये कॉम्पिटिशन्स के उद्देश्य से ये एक तरह से कह सकते हैं कि बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, ये बार बार पूछा जाता है कि आर्टिकल 17 में इसी में से हम उठा के दे देगा कि इसमें से कौन सा आर्टिकल्स क्या बात कहता है। तो आर्टिकल 17 में देखिए क्या बोलता है कि अस्पृश्यता का निषेध, यानी कि अस्पृश्यता का मतलब होता है छुआछूत का निषेध, मतलब वो अंत कर देता है, मतलब किसी भी तरह से आप किसी के साथ में भेदभाव छुआछूत नहीं कर सकते हैं। आर्टिकल 18 है जिसमें उपाधियों का अंत करता है, यानी कि जो हमारा देश आज़ाद हो रहा था उससे पहले की जो भी उपाधियां मिली हैं, चमचा बेलचा जो भी उपाधियां मिली हैं उसको ख़त्म करके और भारत की जो उपाधियाँ मिली है, चाहे वो फिर कोई भी हो, भारत रत्न हो या कुछ भी हो, उपाधियाँ जो मिलती हैं वो सिर्फ आप एक्सेप्ट कर सकते हो। उसके बाद अगर कोई विदेश से आपको सम्मान करना चाह रहा है तो राष्ट्रपति के परमिशन से ही आप उस उपाधि को ग्रहण कर सकते हो वर्तमान में। तो ये क्या हुआ कि पहले की जो उपाधियां दी गई थी वो ख़त्म कर दिया गया। उपाधियां आर्टिकल 18 के तहत में कोई भी अपने नाम के आगे में हम फलना है, चिलना है, इस तरह का कुछ भी टैग नहीं लगा सकते हैं जो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले दिया गया हो, जो अंग्रेज़ों के द्वारा दिया गया हो, तो ऐसी उपाधियां नहीं लगा सकते। टू, अब इसके बारे में देखिए स्वतंत्रता के अधिकार में क्या-क्या बोलते हैं। तो ये हमारा है 19 से 22 में, आर्टिकल्स 19 टू 22 में ये हमारा निहित है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं 19 में क्या है, क्योंकि 19 के अंदर में ही बहुत सारे चार पांच जो हमारे आर्टिकल्स हैं वो निहित हैं। तो हम लोग उस सभी को जानेंगे और उसके बाद 20, 21 और 22 को जानेंगे। आर्टिकल्स 19 में जब जिक्र करता है तो ये बोलता है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी हर व्यक्ति की जो अपना जो विचार व्यक्त करने की जो स्वतंत्रता है उसके बारे में जिक्र करता है आर्टिकल 19। ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अब अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में क्या क्या आएंगे, आप लोग को ए बी सी डी तो मालूम ही होगा, तो A B C D E F G, G तक आप लोग को केवल याद रखना है। अगर ए टू जेड भी नहीं अगर पता है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर भूल गए हो तो, तो अभी सिर्फ A B C D E F G तक केवल याद रखना है। अब चलिए इसी के आधार पर हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं और क्या हम लोग को प्रावधान दिए गए हैं, अधिकार दिए गए हैं। यहाँ पर देखिए आर्टिकल्स 19 का ए, ए फॉर एडवाइस, आप लोग याद रखना ए फॉर एडवाइस यानी विचार देने की, विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता। तो जितना भी आज आप लोग फेसबुक, व्हाट्सअप, टिकटॉक वगैरह जो चला रहे हो, यूट्यूब पर अभी आप देख रहे हो, नीचे कमेंट करोगे, ये जो स्वतंत्रता आपको मिली है ये आर्टिकल्स 19 के ए के तहत में मिली, यानी कि अपने विचारों को आप व्यक्त कर सकते हो। फेसबुक पर लिखते हो, कहीं भी लिखते हो, फोटो डालते हो, तो ये आपका कहाँ जाएगा, विचार का व्यक्त में चला जाएगा। बी फोर, यहाँ पर बी से बैठक याद रखना, ठीक है, यहाँ बी से बैठक याद रखना। बैठक कैसा, तो आप बैठक कर सकते हो, शांतिपूर्ण धरना दे सकते हो, किसी भी मुद्दे को लेकर आप शांतिपूर्ण धरना दे सकते हो। उसके बाद है आर्टिकल्स 19 का सी। सी से मतलब सी थोड़ा सा सा जैसा सुनने में आ रहा है, इसलिए आप लोग याद रखना, संघ बनाने की या पार्टी बनाने की जो स्वतंत्रता है वो आपका है आर्टिकल्स 19 का सी में। आर्टिकल्स 19 का डी, अब डी फॉर डिपार्चर, यानी कि हम कहीं भी आने जाने की, भारत के किसी भी कोने क्षेत्र में आ जा सकते हैं, घूम फिर सकते हैं, ये हमारा अधिकार देता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान का आर्टिकल 19 डी। हाँ, लेकिन ये अधिकार कहीं कहीं आपको रोके जा सकता। अब ऐसा नहीं है कि पुलवामा में अटैक हुआ और आप वहाँ पर जाओगे, हमको बोलेगा नहीं हमको देखना ही देखना है, तो वैसे में आपको आर्मी वाले दो चार झाप लगा के वहाँ से भेज देंगे। वैसा में नहीं, जब राष्ट्रहित की जब बात हो, जब आपातकाल की जब स्थिति हो या किसी क्षेत्र में उस तरह का आ, मना किया गया हो, जो सब नागरिक के लिए, तो वहाँ पर आप आ जा नहीं सकते। नहीं तो अगर नॉर्मल सिचुएशन रहा पूरा देश में तो आप कहीं भी घूम फिर सकते हो, सभी जगह पर आप देख सकते हो। ये हमारा आर्टिकल्स 19 का डी हमें अधिकार देता है, आप लोग याद रखना। ई फॉर एस्टेब्लिश, यहाँ पर डी फॉर डिपार्चर था, कहीं भी आ जा सकते थे हम लोग। ई फॉर एस्टेब्लिश का मतलब है कि भारत के किसी भी क्षेत्र में हम निवास कर सकते हैं, भारत के किसी भी क्षेत्र में हम निवास कर सकते हैं, ये हमें अधिकार देता है आर्टिकल्स 19 ई। आर्टिकल्स 19 का एफ खत्म हो गया, उसको खत्म कर दिया गया, इसलिए उसको आप भूल जाओ। एफ फॉर फॉरगेट, आप उसको छोड़ दो, भूल जाओ। आर्टिकल्स 19 का जी जो हमें बोलता है गुड्स, जी से गुड्स याद रखना। एक गुड का मतलब होता है अच्छा और एक गुड्स का मतलब होता है आ, सामान, है ना, या वस्तु। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि गुड्स से आप लोग याद रखना व्यापार करने की स्वतंत्रता है। किसी भी भारत के किसी भी कोने में आप व्यापार कर सकते हो, परंतु वो लीगल हो। अब ऐसा नहीं कि भारत में हम किसी भी कोने में जाकर ड्रग्स सप्लाई कर रहे हैं तो आपको तो पूरा लताड़ेंगे ना कानून, ये इलीगल है। तो आप लोग लीगल वर्क केवल करना हो, किसी भी तरह का कोई व्यापार करना हो तो आप बेशक कर सकते हो। ये आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा आर्टिकल्स 19 जी के तहत आपको अधिकार दिए गए हैं। तो आप लोग याद रखना इस चीज़ को, केवल लीगल चीज़ें ही आप भारत के किसी भी क्षेत्र में व्यापार कर सकते हो। अब गाइस अगर हम लोग आर्टिकल्स 20 की चर्चा करेंगे तो 20 में क्या है, अपराध के संबंध में दोष सिद्धि का संरक्षण। तो इस आर्टिकल्स में किसी एक गलती की वजह से दो बार उसी गलती में सज़ा नहीं मिल सकती, यानी अपराधी को दो बार सज़ा एक ही गलती में नहीं दी जा सकती है। दूसरा है, उसको खुद के खिलाफ में गवाही देने के लिए कोई भी फोर्स नहीं कर सकता है। यदि आपके पास वकील नहीं है, अगर वकील नहीं है, आप उस तरह से बिलोंग नहीं करते, तो आपको गवर्नमेंट भी दे सकती है, उस तरह से आपको जज के सामने प्रस्ताव रखना होगा। आर्टिकल्स 21 जो है इस बात को जिक्र करता है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, अपने प्राणों के लिए और दैहिक स्वतंत्रता जो भी है उसको अधिकार का जो प्रावधान दिया गया वो हमारा आर्टिकल्स 21 में। अब 21 का ए जो है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो तो है ही है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, वो तो है ही है, लेकिन 21 का जो ए है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या कहता है, शिक्षा का अधिकार, यानी कि 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको निःशुल्क शिक्षा का जो प्रावधान किया गया वो हमारा इसी के तहत में दिया गया, जो 2002 में लाया गया था। ये हमारा पहले था आर्टिकल्स 39 में, जिसमें निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की बात करता था, लेकिन इसको बाद में मौलिक अधिकार में कर दिया गया। इसके बारे में बाद में एक सेपरेट वीडियो बनाकर लाऊंगा, उसमें आपको अच्छे से क्लियर कर दूंगा कि आखिर इस तरह से चेंजेस क्यों किया गया और इसका नेगेटिव पॉइंट क्या है हमारे बीच में। आरटीई का आना और उससे पहले शुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का जो प्रावधान था उसको चेंजेस करने की क्या ज़रूरत थी, तो वो सारे चीज़ों को हम लोग इसके लिए सेपरेट एक वीडियो ला कर देंगे, वो केवल नॉलेज के लिए आप लोग को ज़्यादा ज़रूरी है। तभी आप लोग फिलहाल ये ध्यान रखो, ये पहले आर्टिकल्स 39 में था जिसको 21 में लाकर हम लोगों को शिक्षा का अधिकार दिया गया, जिसके तहत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने का भी जिक्र किया गया। कानूनी संरक्षण का अधिकार, बिना वारंट को पुलिस आपको अरेस्ट नहीं कर सकती। अगर वो अरेस्ट करने आती है तो आपके ये अधिकार हैं कि आप उसको पूछ सकते हो कि आप मुझे किस लिए गिरफ्तार कर रहे हो। लेकिन आजकल ऐसा होता नहीं है, पुलिस अगर आ गई तो आपको कॉलर पकड़कर दो झाप लगा कर ले भी जाती है। आप केवल सोचते रह जाओगे कि क्या हुआ क्या हुआ, बाद में थाना में जाने के बाद पता चलता है कि अच्छा मेरे द्वारा ये गलती हो गया। तो इस तरह से है, लेकिन ये मतलब इलीगल है। अगर आप उस तरह से चाहोगे तो क्लेम कर सकते हो पुलिस के ऊपर और वो उसका जॉब भी जा सकता है। इस तरह का नियम है हमारा मौलिक अधिकार में। उसके बाद है, यदि पुलिस आपको अरेस्ट करके थाना ले गई तो अब किसी को पता नहीं, घर में आप अकेले थे, अचानक पुलिस पकड़ के ले गई, तो घर वाले तो सोचेंगे आप मौज मस्ती कर रहे हो और वहाँ से पता चलेगा थाने में आप लात जूता खा रहे हो। तो उससे पहले क्या होगा कि फ़ोन करके वकील को व्यवस्था करने का जो है अधिकार है वो आपको मिला है। ये आपको आर्टिकल्स 22 के तहत में देता है। आप थाने से एक कॉल करके वकील की व्यवस्था कर सकते हो या घर में इंफॉर्मेशन दे सकते हो कि मुझे अरेस्ट कर लिया गया है। अपराध अगर छोटी हो, अब जैसे मान लिए थोड़ा सा कोई बिस्किट वगैरह चोरी कर लिया तो उसके लिए ऐसा थोड़ी ना यार उसको फांसी की सज़ा पर चढ़ा देगा, वैसा कुछ भी नहीं है, सबके लिए अलग अलग। अगर अपराध छोटी हो, मतलब मामूली तौर पर हो, तो उसको थानेदार का जो पदाधिकारी होगा यानी कि जो दरोगा साहब होंगे वो आपको बाइज्जत वहाँ से छोड़ सकते हैं कि चलो जाओ, इस, इसके बाद से दो तीन झाप लगा के कि इसके बाद से तुम ऐसा गलती नहीं करना। तो ये क्या है कि अपराध छोटी होने के बाद आपको वो जमानत दे सकती है। एक और है, गिरफ्तार व्यक्ति का शोषण नहीं होगा। अगर किसी मामले में गिरफ्तार कर लिया गया व्यक्ति है तो उसको क्या होगा कि उसको शोषण नहीं किया जाएगा, उसको टॉर्चर नहीं किया जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। जो गिरफ्तार होता है ना उसका वो तो सोचता है कि किसी भी तरह से हमको जज के समक्ष प्रस्तुत कर दो, उसको उससे पहले पूरा खान पिलान होते रहता है, उसका थाना में ही पूरा भरपूर उसका खातिरदारी होता है। गिरफ्तार व्यक्ति का किसी भी तरह का शोषण करने का प्रावधान नहीं है। अगर वो कोई करता है तो उसको जज के द्वारा उसको, उसको सस्पेंड भी कर दिया जा सकता है, उसको अपने जॉब से सस्पेंड भी कर दिया जाता है। अब यहाँ पर देखना सबसे इम्पोर्टेंट बात, यदि कोई व्यक्ति अरेस्ट हो गया तो उसको 24 घंटे के अंदर में जज के सामने या कोर्ट के समक्ष उसको प्रस्तुत करना होगा। अगर संडे है और कोर्ट बंद है तो जहाँ पर जज रहते हैं उनके निवास स्थान में ले जाकर उस जो गिरफ्तार जो व्यक्ति है उसको प्रस्तुत करके उसको फिर जो भी वहाँ पर उसका कागजात तैयार करके उसको जेल भेजने का भी वहाँ पर इतना लंबा चर्चा करने के बाद हम लोगों के बीच से आज दो सिर्फ खत्म हुआ, वो था समानता का अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार। इसके बाद का जो तीन अधिकार के बारे में जो चर्चा करेंगे वो हमारा भाग दो में होगा। यदि आप हमारे वीडियो को इतना लंबा इतना देर तक देखें, आपको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद है। और इसके साथ में ही अधूरी जानकारी हमेशा जहरीला होता है, इसलिए उम्मीद करते हैं कि आपको आज की Topic इंटरेस्टिंग लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में जो हमारा आएगा शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, उसको आप लोग भी ज़रूर देखेंगे क्योंकि उनसे भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आपके बीच में आएंगे। तो भाग दो का आप लोग इंतजार कीजिए। और आपने हमारे इस वीडियो को देखा इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और हम लोग उम्मीद करते हैं कि फिर से अगले वीडियो में मिलेंगे। समता स्वतंत्रता न्याय बंधुता शिक्षा संविधान की बात हो, बस इसी गाना को गुनगुनाते रहना आज रात भर और इसी से आपका मौलिक अधिकार याद हो जाएगा। तो हम लोग फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care, love you to all, thank you.
Hello friend, my name is Shreya. मेरे प्रणव भैया का चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.